प्रिविएस क्वेश्चिन तेंजेंटेट वर्टेक्स दीवी थी मेरेको 3x-4y is equal to 5 इसके परपेंडिकुलर लाइन 1,2 से पास होती भी श्राइद मैं निकाल चुका था 4x plus 3y is equal to 10 मालने अब मुझे इस पैराबुला की एक्वेशन निकालनी थी इस वाले मैंने एक observation किया कि इस पे रहने वाला p-point जिसके कॉडिनेट इस कोवा कि माने जाए और उससे अगर इस पे perpendicular गिराए जाए और इस पे perpendicular गिराए जाए तो इनकी जो length है इनकी length का use करके और latest rectum की length का use करके इस पेराबला की equation लिखी जा सकती है ना इसको माल लेते हैं बीटा इसे माल लेते हैं alpha थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के लिए माना है तो क्या इसकी equation beta square is equals to four times a या four times a भी नहीं सॉरी latest rectum times alpha लिख सकता हूँ यार बोलो तो सही आर कम से कम लिख सकता हूँ अच्छा beta square मतलब इसकी distance से perpendicular distance क्या लिखूंगा 4H plus 3K minus 10 upon 5 का whole square mod लगाने का logic नहीं क्योंकि square करना था is equals to किता है था latest rectum? 8 times mod 3H minus 4K minus 5 upon 5 अब game सिर्फ एक चीज का है और वो यह है कि mod कैसे खुलेगा अगर आपने mod हटा के plus minus लगा दिया तो आपको 2 parabola मिलेंगे और वो कौन से parabola मिलेंगे यही बतायता हूँ एक इस साइड वाला और एक इसकी किया जाए जब यह बोला गया तो सिर्फ इस mod के खुलने का ही तो game है mod के अंदर बैठा कौन है 3H minus 4K minus 5 यानि कि इस line के expression में इस point की coordinate रखने पर जो मसाला बनेगा वो position of a point with respect to line नाम की एक चीज होगा करती इस दुनिया में होती है नहीं होती अच्छा 1,2 और इस parabola पर रहने वाले सारे point हमेशा इस line के सेम साइड पर रहेंगे अरे यार मेरे parabola पर रहने वाले सारे point और 1,2 इस line के हमेशा सेम साइड पर रहेंगे नहीं रहेंगे क्या तो 3x minus 4y minus 5 में यह काम करता हूं 1,2 रखते हैं 1,2 रखा तो यह negative आगया नहीं नहीं आगया नहीं यानि कि इसके अंदर भी negative आएगा तो इमाड कैसे खुलेगा कदम बद एक परावला मिला मैच क्राल हो आंच राजा हो इतनी तो बुद्ध लगाने पड़ती तब ही तो किसी ने का ए गुलावतन, spider, एक्र बोलते है अपनी इच्छा से कुछ ऐसा लगता है अप लोग अग्रोगों को ऑगी कुछ अपनी इच्छा से बोलते होंगे करते हैं improvise मुझे तो लगता है अमिर खा नहीं करता हो इतनी अकल तो उसी में बागी तो सन्नाटी ही लगता है मिलकी सारे, जो उनको बूला जाता हो कि चपचाप जाए हां आक्षा कुमार भी हो सकता है, वो तो ज्यादा इंटलिजेंट है, बागी दो फाइटी नहीं मारते हूं, लाओ, इस समझ में आगी कि बात नेकिटिव के उखलेगा, नेक्स्ट, किस्ट नंबर, चैकली हमने गल, वाओ तो के बाई, किस्ट नंबर सेवन, if a variable circle, if a variable circle touches a fixed circle and a fixed line, if a variable circle touches a fixed circle and a fixed line, एक variable circle है, जो कि किसी fixed circle और fixed line को touch करता है, ठीक है क्या, show that the locus of the center, show that the locus of the center of the variable circle is a parabola, is a parabola, whose directrix, whose directrix is parallel to the given, is parallel to the given line at a distance equal to, at a distance equal to, the radius of the given circle, यह जो questions होते हैं, यह होते हैं, geometrical question, geometrical question कैसे है, देखो, एक तो fixed line दी गई है, एक fixed circle दिया गए है, माल लिजीए, यह circle s is equals to zero है, यह line l is equals to zero, यह तो given है, अगर यह given है, तो इसका center given होगा, यह तो given quantity है भाई, c ही, इसका center पता है, इसकी radius पता है, इसकी radius माल लेते हैं, capital R, थोड़ी देर के लिए, अब एक variable circle है, इस दुनिया में, जो इस circle को और इस line को हमेशा touch करता है, इस circle के center का लोकस निकालना है, तो इसे ph, k मान रहाँ हूँ मैं, अब इस circle की भी कुछ तो radius होगी न, उसे capital R माल लेते हैं, इस circle की जो radius है, उसे मैंने capital R माल लिया, यह capital R, यह small r, यह fix है, और यह variable है, उल्टा हो गया, sorry, fix variable तो रही लिखाया है, इसको small r माल लेते हैं, इसकी radius को यह variable है, और यह capital R जाए, यह fix है, अच्छा तो इस p point की, इस line से perpendicular distance किती हुई, small r ही होगी यह, नहीं होगी, अच्छा, मैं तो एक बात जानता हूँ, अगर इस दुनिया में एक ऐसी parallel line बनाई जाए, दीवी line, fix line से, जो की इस दीवी line से, capital R distance पर है, तो यह line भी known होगी, मैं parallel line बना सकता हूँ भाई, किती भी distance, जितने distance आपने बोला है, यह भी एक given line है, और यह एक given circle है, यह given line, यह given, अच्छा, मेरा point जो पी जो variable point बताया गया है, उसकी इस given red line से, perpendicular distance, यह capital R, यह R, तो PM किता हो गया भाई, capital R plus, this is equals to CP, अरे CP भी तो यही रहेगा भाई, क्यों, क्योंकि इस circle को touch कर रहा है, तो इन दोनों की centers की बीच की distance radius के समके बराबर होगी, नहीं समझ में आ रहा है, यानि कि P एक ऐसा moving point है, जिसकी किसी fixed point और किसी fixed line से, perpendicular distance हमेशा बराबर है, तो P का locus एक parabola होगा, जिसके लिए यह red line, directrix का, और यह center, focus का का काम करेगा, समझ गे हैं, अगर equation निकालना चाहो तो एक line की equation अपने इच्छा से ले लो, और एक circle की equation अपने इच्छा से ले लिजा, अगर equation और parabola निकालने का interest हो तो, बट क्योंकि theoretical question है, इसलिए theoretical answer ही दिया जा सकता है, तो वो इदर आ जाएगी, अगर ये circle बड़ा बनाओगे, तो ये line इस साइड आ जाएगी, क्योंकि वो difference हाएगा उस साइड, इक्वेशन कुछी भी आ, मेरे को ये प्रूव करना था, कि पैराबला बनेगा पहली बात, दूसरी बात उसके जो डारेक्टरिक्स होगी, वो इसके पैरलल होगी, इतनी डिस्टेंस पे जितना रेडियस है, मुझे तो इतना इप्रूव करना था न, अब वो चाहिए डारेक्टरिक्स साइड है, चाहिए डारेक्टरिक्स साइड है, I don't care, मिक्की माउस ये कह रहा है, कि एक सर्कल ऐसा भी तो बन सकता है, मतलब जिसके अंदर ये ब्लू वाला सर्कल आजाए, बिल्कुल बन सकता है, टूचिंग वाली बात है न, बिल्कुल बन सकता है, लेकिन उस केस में डारेक्टरिक्स होगी, वो इस रेड लाइन जो इदर बनाई है, परने वो इस साइड बनेगी, तो मेरे को पूरूव करना था, वो तो तो सिर्व इतना पूरूव करना था, क्योंकि उस समय सेंटर्स की बीच की डिस्टर्स रेडियस की डिफरेंस की मॉड के बराबर होगा उसों मॉड लगाना परता सूगला आता है इसलिए मैंने ऐसा नहीं बनाया और कोई वो नहीं है बार बिल्कुल बने का सही बात है किस्ट नमबर एट a variable circle a variable circle always pass through 1,0 always pass through 1,0 and touches the curve y is equals to 10 10 inverse X एक variable circle जो की 1,0 से pass होता है और एक curve को touch करता है वो curve है y is equal to 10 10 inverse X इस curve की photo कैसी बनेगी पता नहीं find the equation of the locus find the equation of the locus of the center of the variable circle क्या एक curve सोच पाएं y is equal to 10 10 inverse X वैसे तो सोच पाना थी एक कायदे से आप है y is equal to y is equal to x वो लिखने का बेहत बत सुरत तरीक है y is equal to x है ना y is equal to x सुनो तो एक circle है variable circle जो कि हमेशा वन कॉमा जीरो से पास होता है और y is equal to x को touch करता है तो उसके किसका लोकुस निकालना है center का लोकुस निकालना में यहां माल लेजे बन कॉमा जीरो पॉइंट है यह इसका center है इसको माल लेते है है एच कॉमा के ठीक है किस्टन अल्मूस्ट खतम है इसकी यहां से perpendicular distance pm इसे एस माल लो इसके बराबर होगी हो गया नहीं होगी खतम अगर आप इक इसके लिए fix line किसका काम करेगी direct risk और fix point focus का तक्रीबन ऐसा है गा locust कि क्या बना रहो मैं उसकी access यह बोला करो बाकी लोग सब यार मजा नहीं आता फिर यार उसका vertex कहा एगा इस point पे line पे अभे s और his line point की बीच में आएगा यह foot of directrix है कौन सी कौन सा कलर बचा भाई कोई सा कलर ने बचा ब्लैक से बनाना पड़ेगा the parabola will be look like this इस तरह बानेगा इसे oblique parabola बोलते हैं जिनके axis मेरे x y axis यानि coordinate axis के parallel नहीं होते उन्हें बोला जाता है oblique parabola इसकी equation लिखने के लिए क्या करना है sp बराबर pm sp जल्दी h-1 का whole square तुम बोला करो यार तभी k square is equals to pm mod h-k upon root 2 का whole square उदर अडरोट नहीं लगा नसली this will be the locus कर दो कर दो कर दो कर दो परम्रीतरोअ कोडिन, तो परफोर, परफोर्डर कोडिने खैके Ihnen कबंधी सब्सेंद और य स्कीद कोडिने। य स्थेद्नेर, य स्कीदा भॉर यस्व्या लॉग害। to 4Ax, for y square is equals to 4Ax, parametric coordinates 80 square comma 280, standard अगर कहीं पर P bracket में T लिखा हुआ है, तो इसका मतलब उसके parametric coordinate 80 square comma 280 है, कभी bracket में T1 लिखा हो, there T denotes the parameter of this point, अगर T1 लिखा है तो parameter T1 हो गया, तो coordinate हो जाएंगे 81 square comma 281, ठीक है, अपन जिस उमर में हैं, या अपन जिस fight को लड़ने जा रहे हैं, no one will ever ask you to the coordinate, कोई आप से coordinate ने पूछेगा, parameter देखे, अरे अज़ा थोड़ी होता है भाई, लेकिन उल्टा पूछ सकता है, अब यह उल्टा पूछ सकता है का मतलब क्या है भाई, सपोज कभी किसी ने आपको एक point के coordinate दिये पैराबोला पे A, 2A, बात को समझने ही कोशिश करना, जैसे ही आपने A, 2A नाम कहिए, यह extremity of latest rectum है actually, one extremity of latest rectum, समझ मारी ही गयार, जैसे ही आपने इस coordinate को देखा A, 2A, आपके दिमाग में तुरंत ख्याल आना चाहिए, कि यह एक ऐसे point का parametric coordinate है, जिसका parameter बन है, अगर आप उल्टा सोच पा रहे हैं, तो आप ज़्यादा fast करेंगे, कि ज़्यादा fast नहीं मतलब fast test करेंगे actually, किसी भी point के coordinate, अगर किसी parabola पे, parabola 99.99% wise square is to 4A xe होगा, इसके अलावा कोई दूसरा parabola देना, तो इसका मतलब उस question बनाने वाले ना पने पर पर कुलाड़ी मारेगी, वो खुद ऐसा काम करेंगे ही नहीं, जब वो parabola यही देगा, parametric coordinate यही होंगे, तो इस point को सोचते ही, इस point को देखते ही, सबसे पहले मेरे दिमाग में आना चाहिए, कि यह एक ऐसे point का parametric coordinate दिया गया है, या ऐसे point का coordinate है, जिसके corresponding parameter बन रहा होगा, अगर मैं यहाँ T की जगे बन रखता हूँ, तो A, 2A मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा, अगर suppose कभी किसी ने, अगर A, minus 2A, which is the second extremity of latest rectum, तो मेरे दिमाग में सबसे पहले, एक, क्या हैगा, minus, तो minus 1 की corresponding coordinate है, कुछ मेरे बात समझ जा रही है, clear है, ठीक, तो ये ये तो हुई उल्टा सोचनाली बात, जो मेरे काम में सबसे जादा आएगी, कभी कभी ऐसा हो जाए, बहुत मुश्किल है, बहुत rare of the rarest chance जिसे बोलते हैं, वो वाली बात है, कि कभी अगर मेरे को parabola, y square is equals to 4ax के अलावा, by the way, अगर मुझे y minus k का whole square is equals to 4a times x minus h दे रखा है, तो मैं parametric coordinate क्या मानूँगा? उपर वाले से तो डर हो कम से, x coordinate में k जोड रहे हो यार, तुम मतलब, किसे ढकन हो? कुछ ही नहीं है, आपके coordinate तो 80 square का हमा 280 है, लेकिन 80 square x minus h की value है, x की नहीं है, तो x की value ही तो h plus 80 square हो गई यार, आपका दूसरा coordinate 280 है, लेकिन वो y की बज़ा y minus k की value है, अरे y की बज़ा किये लिखा हम मैं क्या करूँ हूं भाई, मेरे coordinate तो 80 square का हमा 280 थे, उसके लिखा मेरो कुछ चमकता नहीं है, लेकिन shifting of origin की वाज़े से h और k जुड़ेंगे उसमें, समझ गही है, ये सिर्फ मैंने आपको extra knowledge के लिए दिया है, we will hardly use this, बहुत मुश्किल है, कि हम इसे use करें, क्योंकि y square is equals to 4x के लाभा, किसी दूसरे पर question बनते नहीं है, इस पर इतने हैं कि मतलब, दूसरे पूछने का logic ही नहीं है, खेर, जब मेरे को parametric coordinate मिल गए, 80 square, 280, तो फिर तो लालज बढ़ना स्वाब भी था, फिर तो लोग पागल से हो गए एकदम, लो जी साब, यह पहले question कर लो चलो उसके, parametric coordinate के दो चार, question number, 9, parametric coordinate based, simple simple halwa type questions, find the sides, find the sides, of an equilateral triangle, find the sides, of an equilateral triangle, inscribed, in y square is equals to 4ax, inscribed in y square is equals to 4ax, if one of its vertex, if one of its vertex, coincides with the vertex of the parabola, coincides with the vertex of the parabola, माल लीजिए, एक parabola है, इसके अंदर एक equilateral triangle inscribe करना है, inscribe करने का मतलब यह होता है, कि उसके तीनो vertex इस parabola के, parabola कर पे लाए करे, तीनो vertex, तो due to Mahabishan Symmetricity, यह वाली side vertical होगी, otherwise, आप इसे inscribe नहीं करवा पाऊगे, अगर इस symmetric नहीं वह, आप सोचोगी नहीं यार, इसको आगे ले जाओ, इसको पीछे ले जाओ, तो यह नहीं बनेगा, Symmetricity नाम की बिज़िख चीज होती भाई, इसको माल ले जाओ, यह वाला angle कितना होगा, कोई idea, 30 degree, ठीक है, अच्छा साब, ओके, दो रास्ते आपके पास, एक इस P point की coordinate, H, K माल लो, due to Mahabishan Symmetricity, इस point की coordinate, H, minus K हो, मान रहो कहा है यार, अच्छा, यह वाला point, के यह distance, H, K by H is, K by H is, 10, 30, 10, 30 मतलब, 1 by root 3, यानि की, H, बराबर, root 3K, H, बराबर, root 3K, बिना distance form लेके, side of the equilateral triangle is, 2K, बिना distance form लेके, side of the, equilateral triangle is, 2K, मौड लगानो, मौड लगानो, बिना लो, चाहो तो, चाहो तो, मौड लगानो, बैसे, H, K क्योंकि, मैने 1st कोरण माना, इसलिए, positive, मासरति रो किया, तब कैसे पता, कि 1st माना, इसलिए, मौड लगानो, या तो उपर होगा, या तो उपर होगा, नीचे होगा, या तो Y positive होगा, या तो Y negative, इसलिए तो कुछ हो निए सकता, क्योंकि, A तो हम positive ही मान की चलते हैं, Y square is equals to 4AX, पराबुला तो इसी side है, ठीक, H पराबर क्या आगया, root 3K, काहा रखू इसको, K square is equals to, 4A H, इसमें रख दिया, H की जगे, root 3K, 4A root 3K, K square, K cannot be zero, क्योंकि K अगर zero हो गया, तो triangle थोड़ी बनेगा, हैं, लेकिन देखो, यह answer हमेशा आते हैं, यह limiting situation है actually, आप बात को समझे, यह वो limiting situation है, जब P और Q, AP आजाए, आप उसे triangle नहीं बोलो, मैं भी उसे triangle नहीं बोलूँगा, लेकिन आएगा जरूर, answer में, mathematically, आना जरूर ही है, यहां पर दिखता भी हो, reject होता हो, K किता आगया, 4A root 3, तो side किती आगई भाई, A नहीं मानना चाहिए, यह साइड को गलत बात है, A हमारे पास और भी, यह मार्केट में पहले से अवेलेबल था, नहीं समझ आ रहा, यह थाना भी है, बुरा मान जाते हैं, लोग भाग नहीं तो, यह side S माले लो, चलो, किती होगी side, 8A root 3, अच्छा, इसमें, सुन रहे हो गया, इसमें मैंने, parametric coordinate का इस्तमाल नहीं करा, मैंने random point की coordinate माल लिए है, आप action और भी नहीं मान सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं, same procedure होगा, अगर मैं इस question को, आपको using parametric, using parametric coordinates, पिछले 8-10 मैनों से, मैं आपको एक ही बात बोल रहा हूँ, parametric coordinate मानने का, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ, एक ही सबसे बड़ा फायदा है, कि दो variable नहीं मानने पड़ते, एक T मानोगे, आपको दोनों coordinate मिल जाएंगे, clear है क्या, अगर मैं इसकी parametric coordinate मानता, तो मैं मानता 80 square, 280, तो इस point के coordinate क्या हो जाते, मज़ा नहीं आ रहा, 80 square, minus 280, इसकी length हो जाती, 80 square, इसकी length हो जाती, 280, मेरी side length हो जाती, 480, किसी ओको समझ मा रहे है क्या, this upon this, 280 upon 80 square, is equals to, 1 upon root 3, TT cancel, नहीं, आई, A cancel, 2 upon T, बराबर, 1 by root 3, T किता आग है भाई, 2 root 3, जैसे T उठा के यहां रख दूँगा, I'll get the answer, 8A root 3, यह जितना छोटा पड़ा, वो भी बतायता हूँ, इसका छोटा पड़ने वाला, जो जगे हैं, वो है सिर्फ यह, मुझे पैराबोला में, H, के रखने की ज़रूद, नहीं पड़ी, क्योंकि बाई डिफॉल्ट, जो कॉडिनेट मानेगे, 80 स्कार कॉमर 280, वो मेरे पैराबोला को सैटिस्फाय करते हैं, यह पैरामेट्र कॉडिनेट मानने का फायदा है, कि आपको रेंडम पॉइंट्स, करो की एक्वेशन में, पर रख के मिलने वाली कंडिशन की जुरत, लगाने की जुरत नहीं पड़ती है, clear? कई लोग भावोगी हो जाते हैं, सर यह वाली सिचुएशन तो आई गी नहीं है, K0 आई थी जब अपने T से T काटा था, यह जो T से T काटा था, आई वहत होमेशा आएगी, यह जो पॉइंट है ने यह वर्टेक्स, hello, यह जो वर्टेक्स है, A, इसकी कर्रेस्पोंडिंग पैरामिटर, 0, इसकी भी कर्रेस्पोंडिंग पैरामिटर है, भाई, पैराबूला पे लाएक करने वाले, हर पॉइंट के कर्रेस्पोंडिंग पैरामिटर है, हर पॉइंट की, इसकी कोडिनेट 0,0 है, तो यह 80,280 में T की जगे क्या रखने से बनागा, 0, और यही बनेगा सिर्फ, किसी भी पैरामिटर को रखने पे, एक पैरामिट बनेगा fix, T की वैल्यू माइनस इंफिनिटी से लेके, प्लस इंफिनिटी तक कुछ भी रख सकते हैं, यह नेगेटिव वाले T के लिए है, यह नेगेटिव टीज के लिए, यह जीरो के लिए, यह पॉजिटिव टीज के लिए है, कुछ समझाने मेरे बात, ठीक, find the locus, find the locus, of the point of trisection, find the locus of the point of trisection of the double ordinate, of the double ordinate of any parabola. किसी parabola के double ordinate को trisect करने वाले point का locus बताने है, trisect मतलब? तीन equal parts, बहुत बढ़ी है, जब भी किसी question में, parabola की equation नहीं दिये होगी, तो हमेशा बाइस करेजिगे स्टू 4AX मानेंगे, क्योंकि उसके लिए standard results पता होते हैं, by default. trisect करने वाला जो point होगा न, वो भी इसके axis के बहुत symmetric होगा, वो भी इसके axis के बहुत symmetric होगा, trisect करने वाले point, मतलब ये ले लो चाहे ये ले लो, इस point को P मान रहा हूँ, इस point को P' मान रहा हूँ, किसी का भी locus निकाल लो, सेम मिलेगा, और तब ही तो question बनेगा भाई साब, अच्छा, इस P के coordinate क्या माने गए, h, कि कोई नहीं जानता, इस point के coordinate h, 3 के कैसे आए, जब तक आप दिमाग ने लगाओगे, जब तक आप खुद यूज नहीं करोगे, अपने brain को, तब तक आप कोई समझ में नहीं आगा, कि इस point के coordinate h, 3 के कैसे, अगर इसका h कैंने तो, अरे भाई साब, ये तीन भागों में बाट रहा है, दो रुपेश के पास, दो रुपेश के पास, दो रुपेश के पास, तो एक रुपेश के पास, अगर इस पे एक, इस पे दो, तो ये के, तो ये टू के, इस से ज़्याद अच्छे से नहीं समझा सकता हम, ट्राइस सेक्ट में तो तीन हिस्सम में बाटेगा ना, तो एक एक रुपेश भी तो ले सकते थे, वो एक एक लेता तो फिर उसको पचा-पचा पैसे मिलता, फिर तुम आजीव सा लगता, पचा-पचा पैसे भी देते हैं किसी को आज़कल, इसलिए थोड़े स्टेंडर्ड मिंटेन रखाए, सही है गया, तो ये ह, थरी के किस पे लाए करता है भाई, किसी को समझ मा रहा है, अब प्रॉब्लम ये है, अपनी आम समाद के साथ, कि लोबाग इस क्वेश्चन को बहुत आराव सॉल कर लेते हैं, फिर उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद इस कोडूने ही कोशिस करते हैं, मिले गई नहीं, क्यों नहीं मिलेगा किया आपको पिराबूला की Εक्विश्च वाइश करूब अगर 4X दी गई थी तो फिर यांसर कैसे मिलेगा यांसर कैसे मिलेगा भई आपको जो आंसर मिलेगा भी न अगर उसके अंदर तो आपको आंसर मिलेगा theoretically लोकस of the point of trisection of any double ordinate is a parabola whose vertex is same as the original parabola and whose latest rectum is one ninth of the original parabola ये मेरा आंसर होना थी है मेजे जो parabola answer में मिलेगा या लोकस में मिलेगा that will be मतलब जो लोकस आएगा that will again be a parabola वो भी एक parabola है मेरा लोकस भी एक parabola है जिसका vertex same है मेरे original parabola जैसा मुझे नहीं पता मैंने कौन सा parabola लिया था भाई लेकि मेरा जो आंसर आया है उसका vertex same आया है और उसकी latest rectum मेरे original parabola की one ninth है इस तरीके से कभी-कभी text में भी आंसर देना पड़ सकता है यह तो मैंने सिर्फ इसलिए बताया कि अगर कोई subjective में पूछ ले तो पर subjective तो होने वाल है यह नहीं तो ऐसे tension है यह नहीं बोर किसलिवस में है नहीं है उन्फॉर्चुनेटल चल बट अगर कोई subjective पूछता है और कोई किसी ने अगर बिना parabola के question दे आंसर पूछा है तो यू शुड नाट कि वाइस का रिजिकस तो 4a by 9x क्योंकि उसने parabola तो दिये ही नहीं तो तुम्हारा कांसर आंसर आगया साल तो हमने माना तो हमने माना तो फिर मानने के टम में आंसर देना पड़ता है समझ गए तो यह आंसर लिख क्या ना गलत बात आपको मिल जाएगा वैसे शीट में question किस तरीके से पूछा जाना है खेर अगर कभी-कभी लोगों ने बोला कि नहीं हमें तो नहीं करना इससे ऐसे बुरा नहीं मान जाते कई बार लोग कि नहीं क्यों करें इससे तो फिर 80 स्कायर कॉमा 280 से करो 80 square comma 280 से करने का फायदा सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यही है कि आपको यह वाली स्टैप नहीं करने पड़ती यानि कि जो कॉडिनेट है उसे पैराबुला में ठोगने क्या वेशकता नहीं पड़ेगी इसके कॉडिनेट ह क्या मान लिए इसके कॉडिनेट 80 स्कायर कॉमा जीरो फटा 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 मानना पड़ता है ऐसे नहीं चलता काम यह क्युक्तित को अति स्कायर के क्योआ यह कि टी 2 80 by 3 इसमें से क्या मोड़ी करना इस ऐक यह क्यों क्यों वह वह मैंने माना था क्योंकि वह चीज मैंने मानि एक राइटर्य रिमूड की लिएट डिरिलेशन बिट्वीं एच यह एडिके डिशें ब्ली कंटी विशें ई तरीके दोनों आने चाहिए, तरीके तो जितने ज्यादा आज सकें उतने बड़ी हैं यह तो सिंपल सिंपल प्यारे प्यारे से क्यूस्टिन है अजल पोजिशन ऑफर पॉइंट विछ रिस्पेक्ट टू पेराबोला में पर्फपद टैस्गेस के देखा गया तो पेरापूला ने भी इस दुनिया को तीन थीस्सों में बाठा था एक इसके बाहर एक इसके अन्दर और एक इसकी बाउंडरी पर कोई तीन हिससे जो सरकल में बने थे लाई निये एक बिशारी बोली-बाली दैस दुनियाको सिर्व टो इस्सों माटती है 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 कि पैराबोला ने इस चीज को दो तीन हिस्सों में बाटा है एक पी पॉइंट ले लिया एक्षान कॉमा वाइवन और मेरे कर्व की एक्वेशन एस वाई स्कॉर माइनस फोर ए एक्स इस इकॉस टू जीरो इसमें कोई पूछता है कि एस कौन है आंसर एस कौन एस किसी लिखा गया है एक्सप्रेशन आप यहां है यहां से अगर एक्स इस पे पर पर पेंडिकलर डाला जाए इस पॉइंट को क्यू माना जाए तो इस पॉइंट के गाडिने एक्सप्रेशन तो सेम ही होगा भाई हैं पी की डिस्टेंस एक्सस से पी की डिस्टेंस एक्सस से विच इस मॉड वाई बन विल अल्वेज बिटेंस क्यू की डिस्टेंस एक्सस से विच इस मॉड वाई टू इफ बोथ दे साइड ऑफ इनेक्सप्रेशन इस नॉन नेगेटिव बोथ दे साइड अगर हमने दोन x1 यहां रख सकता हूं यह बन गया y1 square should be greater than 4 a x1 एक साइड लाए y1 square minus 4 a x1 greater than 0 किसी भी point के coordinate को किसी expression किसी कर्व के expression में रखने पे मिलने वाला मसाला क्या कहलाता है क्या कहलाता है same result दुपारा लिखने की कोई जरूत नहीं सारा नहीं लिखवारा s1 greater than 0 implies point p lies outside the parabola same equals to 0 होगा तो on the parabola and less than 0 होगा तो inside the parabola लिखी लिखी लिखने का समय दिया जा रहा है आपको s1 greater than 0 point p lies outside same है इसलिए अपने इस पर टाइम नहीं लगा रहे एट्सेट्रा equation of court joining pt1 and qt2 the parabola begins अभी तक हमने कोई standard result नाम की चीज मार्केट में लिलाएं अब से standard result चालू हो रहे है वैसे तो यह एक तरह का मजाक ही है क्या equation of court joining pt1 and qt2 अगर मुझे पैरा बोला मेरा पता है y2 is equals to 4a x है तो क्या मुझे pt1 पी के कोडिनेट पता है तो माइनस टीवन सही बात है अपाउन ए टीटू स्क्वाइर माइनस टीवन स्क्वाइर पैंसी बाजे बजने का टाइम आ चुका है यह देखो बाजी किचिक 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 गए है ए ए ए कैंसल स्लोप आफ पी क्यू किता है यह तू अपाउन टीवन प्लस टीटू स्टीड इस्टिक्टू दिमाग रटा होना चीए पी टीवन क्यू टीटू को जोडने वाली कॉड का स्लोप टू अपाउन टीवन प्लस टीटू होता है इसकी बाद अगर मुझे एक्वेशन लिखनी है एक्वेशन आफ य माइनस य वाई वन किचिक क्या लिखूं टू ए टीवन टीवन नहीं करेड़े टू ए टीवन इस टू स्लोप की जगे ए टू अपान टीवन प्लस टीवन टीवन इस इप ईसकी इसको क्रॉस मल्टिपला एक किची खूपाज कुस प्लस पूस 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 एकसाइड ले किया है सारा मसाला अगरो तो नहीं इस टू हैस्क का इतव प्लस टीवन我跟你講 सॉट पा काम नहीं करा है इसे मैं बहुत बड़ी चीज मानता भी नहीं हूँ इस पार्ट ऑफ दो मुवी जी टी आर गुट रिमेंबर याद रह जाए तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो ऐसे कोई सांसों बसाने के जरूद नहीं है लेकिन ये चीज सांसों बसी होने चीज़ अगर अगर मुझे पैराबुला पे लाए करने वाले किनी भी दो पॉइंट के करिस्पॉंडिंग पैरामिटर पता हैं तो मुझे उनको मिलाके बनाई जाने वाली कॉड का स्लोप डारेक्ली पता है तो एक बाह बताईए अगर किसी भी लाइन को किसी भी पॉइंट को वर्टेक्स से जोड़ने वाली कार्ड का स्लोप क्या होगा premature T ड्युमादी डारंचर चाही Ryuें लेल को अगर पैरामिटर और पाइंट है जिसका पैरामिटर ट्यूप कुई वर्टेक्स से जोडने वाली कॉड का स्लोप डारेक्ली मुझे जाल्के क्योंकि बाह क्योश्यों बहुत फास्ट दुनिया सोची नहीं पाएगी उची तरह में तो आंसर आ जाना चाहिए इसका कॉफिशेंट पॉइंट इसका कॉफिशेंट माइनस के साथ चलो खेर कर के राथ हमें इसके आगे इसको रिष्टा नमर बन माल लेते हैं इस इसके साथ लगए है इस कॉड़ पीक्यू पासिस थूर फिक्स पॉइंट if chord PQ passes through a fix point on axis on axis say c,0 अगर मेरी chord PQ axis के किसी fix point c,0 से pass होती है कोई भी fix मतलब c,0 से तो infinite chords पास हो सकती है ऐसी chord हो सकती है ऐसी chord हो सकती है c,0 से पास पास हो सकती है अगर मेरी chord c,0 से पास होती है तो c,0 से satisfy करेगा और कौँछी बड़ी बात हो गई तो c,0 ठोक देते हैं इसके अंदर हैं ठोको 2c plus 2a t1 t2 is equal to 0 t1 t2 is equal to minus c by a very,very,very,very,very important is constant remember अगर मेरी p,t1,q,t2 को मिलाकर बनाए जाने वाली chord axis के किसी fix point से पास होती है तो t1 और t2 का product हमेशा constant आएगा उस constant की value minus c by a मेरी बात ध्यान से सुनों उस constant की value minus c by a y square is equal to 4a x के लिए आईए this will be constant always फिर से वापस कह रहा हूँ किसी भी parabola I don't care कि parabola कौन सा है किसी भी parabola कि किनी भी x किनी भी 2 points को मिला कर बनाई जाने वाली chord axis के यदि किसी fix point से पास होती है तो उनके parametrics का product हमेशा constant आता है and in case of y square is equals to 4a x अगर उस fix point के coordinate c, 0 है तो product minus c by a के बराबर आएगा English में मैंने जो बोला है वो ये हैं कि ये वाला result सिर्फ y square is equals to 4a x और c, 0 के corresponding आया है लेकिन इक constant for any parabola है इसका constant होना parabola की property है इसकी value minus c by a आना particular case है जब मैंने parabola y square is equals to 4a x लिया और point के coordinate c, 0 है चलिए ये तो आगया t1, t2 minus c by a जब ये t1, t2 की value constant आगया और minus c by a आई तो मन में कुछ-कुछ कुछणनी तो होगी कैसे कुछणनी ये c, 0 से pass हो रही c, 0 से pass सुनवाली infinite chords है किसी दिन ये 1, 0 भी हो सकता था point 1, 0 एक particular point है कौन है focus से pass सुनवाली सारी chords focal chord कहलाती तो अगर ये c, 0 से pass होने की बजाए ये chords अगर focal chord होती क्या होती focal chord hence for focal chords t1 into t2 बराबर c की जाए क्या रखोगे a क्या आगया minus बहुत प्यारे रिजल्ट्स हैं बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं अगर 2, 4, 5, 10 बार इनको पढ़ते रहोगे फर्रे बनाके दिवारों भी चिपकाल होगे जिन देंगे बज जाएंगे और आप बहुत फास्ट करोगे question believe me t1, t2 बराबर minus 1 भाई साब focal chord के extremities का focal chord के extremities के parametric का जो भी coordinates होते हैं उनका product हमेशा minus 1 बहुत बढ़ी बात है भाई साब अगर t1, t2 बराबर minus 1 आया तो मेरे को एक और hashtag मिल गया फिर से मुर गया hence again इसब लास्ट वाला hence again the parametric coordinates the parametric coordinates of the extremities of a focal chord the parametric coordinates of the extremities of focal chord may be taken as may be taken as 80 square comma 280 and a by t square comma minus 2a by t हम तो मर गए थे नम मेरे और साथ तक जी के साथ किते लोग हैं साथ से बहार आगई जिनकी एक दम बिलकुल ये पका कैसे है बता सारा जी कह रही है कि अगर एक का पैरामेटर टी मान होगे तो दूसरे अगर नेगेटिव रेसी प्रोकल हो जाएगा क्योंकि उनका प्रोड़क्ट माइनस है वोई परपेंडिकुल स्लोप का होता था का ना तो अगर एक का पैरामेटर टी माना इसको और नेटी हो गए तो दूसरे कोई दूसरे माइनस होना थी पैरामेटर तो माइनस अन ना थी रखेंगे तो ए बाई ती거든 है कोई समस्या कोई दिकत ठीक है फैरी नाइस Focal distance of a point P Focal distance of a point P X1, Y1 और 80 square, 280 किसी भी तरीके से दिया जा सकता है point तो फिर लोग उनको हसी आई और कैसे गुलाब चंद हो यार तो किसी point P की focal distance हमने define करी थी उसकी focus distance SP is the focal distance of point P क्या मुझे S के coordinate पता है A, 0 P की coordinate X1 का मुझे बन दिये गए या फिर 80 square, 280 जो भी होंगे parametric coordinate दिये हूँ चाहे Cartesian coordinate दिये गए जो भी दिये गए हूँ क्या मैं S और P की B distance formula से निकाल सकता हूँ अगर मैं distance formula से ही निकाल सकता होता तब तो article ही नियोता न फिर अगर article है तो इसका उतलो definitely आप किसी और तरीके से निकाल सकते हूँ definitely आप किसी और तरीके से निकाल सकते हूँ मैंने यहाँ पे एक directrix बना दी यहाँ पे एक directrix बना दी इस P से यहाँ पे परपेंडिकुलो गिराया यह monkey था पता पड़ा S P P M के बराबर है S P क्या है P M के बराबर तो P M तो बिना distance formula के निकाल सकते हूँ भाई A plus X1 यहाँ इस पूरे drama में माना गया है कि A positive है जो हम शुरू से कहते हैं मेरा parabola जो मैं wise का रिजी गस्टो 4X मानता हूँ उसके लिए मैं मान के चलता हूँ कि A positive है तो यह distance A ही है और अगर A positive है तो parabola right side में ही है तो X1 भी positive है तो यह distance ही positive है यह distance ही positive ही तो जोड़ा जा सकता था direct इसलिए mod नहीं लगा है यह समझा रहा हूँ A plus X1 बोल सकता हूँ क्या A plus 80 square भी बोला जा सकता है बोला थीग एक और standard result hashtag कुछ भी नहीं समझ में रहा हूँ कुछ भी सहां से फूल जाए तो रोग सकते हैं मास्टो ऐसे परिसान होनी के जरत नहीं है कि सब आपको next class में रटा होगा तो आपको question करने मजाएंगे तोड़े विल ट्राय तो कवर दू मैक्जिम्म थेओरी as much as possible फिर कुछ नी कुछ नी कुछ पेल के लिए कि रट के होगे तो मजा आएगा थेओरी दू रटी हो नीचे पहरा बोलागी तभी एंजॉय करता है आदमी अगर किसी भी point की focal distance में को निकालने होगी न तो उसका fc सा उठाओंगा fc सा ही बोलते न x-coordinate को उसका fc सा उठाओंगे a जोड़ दूँगा इवाइस करें जिकस तो 4x के लिए बात चल रही है a तो उसकी के लिए होता है भाही तो a जोड़ दिया उसकी fc सा में तो उसकी focal distance आगी बहुत असा ने है तो कोई distance formula formula लगाने किया वह सकता है नहीं है ठीक है hashtag जब मेर कोई focal distance मिल गई फिर इंसां के लालाज बढ़ गया hence the focal chord of minimum length the focal chord of the minimum length the focal chord of minimum length the focal chord of minimum length will be the latest rectum will be the latest rectum लोगो ने पूछा क्यार जो minimum length की focal chord है न वो हमेशा latest rectum होगी अच्छा focal chord हमेशा focus से pass होगी 1,0 से ठीक है अब देखो वैसे तो मैंने यह वाली बात आपको calculus में बहुत बार समझाने कोशिश करिए मिनिमम लेंथ होती है मतलब सबसे कम नेच्रल सी बात है मैं तो यह जानता हूँ कि अगर यह साथ डिगरी का बना रही है न एंगल तो 120 डिगरी एंगल बनाने वाली focal chord इसी लेंथ की होगी बहुत पक्की सी बात है एक दम बिल्कुल 100% 120 बनाने वाली focal chord लगबग इस तरह की होगी और ड्यू टू महावीशन सिमेट्रिसिटी यह उसी लेंथ की होगी जिस लेंथ की 60 डिगरी वाली यह बात हमें समझिए है ठीक है ठीक है इस chord को धीरे दीरे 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 ऐसे किया और इस वाली chord को धीरे दीरे ऐसे किया तो एक दिन आईख ऐस़ और आए कि एक ऐसी chord मिलेगी जु अपने आपमें यूनी aогоइद् Clinography है लोग डेंचु डेंचु करने वाले ऐसे भी मिल जाते हैं कि सार्थ तेरों क्या पता किसाल है ये लेंध ऐसे करने से छोटा रही है होता है से लोग तो हमने बोला देखो भाईया ऐसी बात है चीजी सी इस पे अगर आप भावो को जाओ किसी दिन तो एक कि maximum distance maximum length की chord मिलेगी जिसकी length infinite है जो की ये वाली है जिसे मैं chord नहीं बोलूँगा obviously से थोटा सा tilt होने के बाद ही मैं इसे chord बोलूँगा पर फिर भी इसकी length to maximum है तो इसका मतलब ऐसे गुमाने से length कम हो रही है ठीक है ये एक ऐसी length है होगी जिस दिन कम जिस दिन least होगी क्यों क्योंकि इसके बाद फिर से tilt करने पर आपकी length फिर से बढ़ेगी क्यों क्योंकि 90 के बाद 100 degree वाली जो line है वो 80 degree पहले मिल चुकी है वो तो repeat हो रही है इसका मतलब तो इसका मतलब ये length जो आएगी वो least जो इसकी length होगी वो least होगी इस focal cord की जो कि जब ये lattice rectum बनेगी ये तो इसका theoretical explanation है बट ये तो कोई बात नहीं हो इन आप ये ऐस तो दो होता है तो लो ऐसा नहीं होता है तो इसका parameter t माल लो तो इसका parameter क् minus 1 by t अभी ही तो समझाया भाई ये सूरत sp sp मतलब focal length of your focal distance of point p that will be equals to a plus at square मान रहो नहीं मान रहो यार sq is the focal distance of point q focal distance of point q उसके fc सामे जोड दो उसका fc सा a plus a by t इसका मान रहो नहीं मान रहो यार s p plus pq is sp plus sq is pq pq is 2a plus a times t square plus 1 by t square इसके बारे मैं कुछ जानता हूं मैं क्या जानता हूं गेट दन इकल्स तू गेट दन इकल्स तू इंटू a गेट दन इकल्स तू 2a plus 2a गेट दन इकल्स तू 4a ओपो तो लीस्ट इस्टेंस होगी है लीस्ट लेंथ होगी वो फोरे होगी डाट वी फोकल ओ लेटस रेक्टम तो एक मिनिम्म लेंथ की जो फोकल कॉर्ड है वो लेटस रेक्टम होती theoretical explanation mathematical explanation दोनों आपके पास करते हैं वो डाट भीस्ट सबस्टेंस है पास लाइन एंड पैरा बोला जो लोग पहले कर चुके हैं उनने देखी देखी चीजे लगेगी जो लोग नहीं कर चुके हैं उनके साथ सानुभूती हमारी कर दिया गया था पहले सरकल में किसे को याद ही या रहा है पिस्ट दिया था कर निदा तुमने सच में तुमसे तो यूमीद नहीं थी मेरको कि क्या बन रहे हैं भाईया या थी कि हद बत्तमीज यह बेटर तरीका है यह x-axis यह y-axis यह मेरा parabola y-square is equals to 4ax और एक line इसको काट सकती है इसे टचा सकती है इसके बाहर से निकल सकती है इस line की इक्वेशन मानी गई है y is equals to mx plus c इन दोनों को एक साथ solve करने पर क्या मिलेगी एक quadratic मिलेगी है क्या किसी क्या लिखी भी m-square x-square plus 2 times mc-4a times x plus c-square is equals to 0 इतना time ठोड़ी लगना ची भाई I am expecting की मैंने सही लिखे सही लिखे होगी मतलब ठीक है इस मेर में क्या गलत करेंगे हाँ इनको एक साथ solve करने पर इसका discriminant अगर 0 आ गया तो यह क्या बन जाएगी tangent बाकी 2 case की बात मैं भी फिलाल नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेर को tangent से मतलब है इसको tangent बनाने के बात सी के लिखे कितनी आई a by m जो करके आए उन्हीं से बात चल रही भी है बाकी चल मारू मुर्गिया y is equals to mx plus a by m always touches y square is equals to 4x y is equals to mx plus a by m हमेशा y square is equals to 4x को touch करती इसके बाद analysis जहां पर लेके गए थे हम लोग वो ये था कि यदि ये line यदि ये tangent line किसी p point h, k से पास होती है किसी p point h, k से पास होती है तो h, k से satisfy करेगा रख दूं क्या मिला बोलो h m square minus km plus a is equals to 0 जिससे मिलने वाले m, m1 और m2 इसी p point से डाले जा सकने वाली tangent के slope है इससे किती tangent खीची जा सकती है क्या ये quadratic मुझे बता सकती है या बोलते ही नहीं हो यार इस quadratic का discriminant अगर greater than 0 है यानि दो tangent equals to 0 यानि की और less than 0 यानि की इसका discriminant निकालोगे तो आप सद्मे में आ जाओगे that will be k square minus 4ah which is s1 for this point यानि की इस quadratic का discriminant directly s1 से related है s1 क्या बताता है इस p की relative position इस parabola के लिए मतलब p की position parabola के corresponding की p point बाहर है पर है या अंदर है वो s1 से बता पड़ेगा और ये discriminant से related है तो इसका मतलब मिर बता पड़ेगा किती tangent खीची जा सकती है क्लियर है अच्छा अगर इस p point से खीची जा सकने हाली tangents mutually perpendicular है तो पी का लोकस क्या आता है मज़ा ही नहीं आता है तुम लोग इससाथ एक्स जितने लोगों को पता हो उतने तो बोला करो कम से कम director circle यानि कि director circle की equation निकाले जा सकती है अगर m1 into m2 equals to क्या कर दिया जाए product of the rules बोली जल्दी a by h is equals to minus 1 slope आ गया locust आ गया x is equals to minus 1 which is actually the directrix hence , drawing अभि तो अबितो सुरु को यह फोटो बनना है बता आए ता क्या करूं मैं तो कितर खदा हो मैं इसर खड़ा ऐस देखने लग जाते हो इसर खड़ा है दर एक उतर देखने लग जाते हम उतर खड़ान लोकर देखने पताने क्या इतनी बार सम्झादी मेर को देखने से कुछ नहीं होगा, बोड देखो बाज ही नहीं आते लोगा मैंनी अट्राव उल लिखना लिखो, छोड़ दो पर यह स्वर्दिंजी गर गये थे हैं? कब आये? कल के नहीं आये फिर? सो रहे थे एं? अपरेशन हुए? क्या हो गया? यह उमर है अपरेशन की? अब इसे ही? अब इसे ही? अब इसे ही जल्दी थे भाई हाँ हैंस डिरेक्टर शर्कल अफ़ पराबूला हैंस डिरेक्टर शर्कल अफ़ पराबूला इस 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 डिरेक्टरिक्स यह डिरेक्टरिक्स तो आई भाई है तो कोई भी पराबूला अगर मेरको उसका डिरेक्टर शर्कल पूछा जाएगा तो मैं मुझसे इन शॉट उसकी डिरेक्टरिक्स की एक्वेशन पूछी गई है सीजी सी बात बस और कुछ नहीं क्लियर है ठीक weapon . Length of the chord Length of the Chord Intercepted on y i-equal expands by y-squareיבi is equals to 4 a x is is 4 by m square root under a into 1 plus m square a minus cn क्या कहना चाहर है भाई एक पैरा बोला है उसकी एक कॉड है जिसकी एक्वेशन मेरे को दीवी है y is equal to mx plus c तो जो पीक्यू लेंथ की जो कॉड इसने इंटरसेप्ट करी है इस पीक्यू की लेंथ ही आएगी यही तो हुआ इसकी बात वैसे मैं पहले कर चुका हूँ आपके साथ अगर मैं इसे x1 y1 और इसे x2 y2 मानता हूँ सुनोगे तो मजा आएगा ज्यान से अगर मैं इसे x2 y2 मानता हूँ तो पीक्यू लेंथ निकालना मेरे लिए मुश्किल इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे पास एक डिस्टेंस फॉर्मूला नाम की चीज होती है x1 माइनस x2 का होल स्कार y1 माइनस y2 का होल स्कार हो सकता है आपको याद आजा है मेरी एक छोटी सी चीज x1 माइनस x2 difference of the roots जिसके x की quadratic की difference of the root जिसके roots x और x2 रहे होंगे कहां से आगी क्वाड़िटिक इस line को y is equal to x plus c को इस parabola y is equal to 4 x के साथ solve करके x की quadratic बना लो नहीं आ रहा है समझे उसके roots कौन है x और उसके difference of the root यानि की root d upon mod a से मेरा काम चल जाएगा नहीं she is saying yes okay तल जाएगा सही है ठीक फिर y1-y2 के लिए भी सेम काम करूंगा याद आ रहे कि अभी भी तक भी आद निया है कि ऐसा काम हम पहले कर चुके हैं क्या दोनों equiatic बनाने की जुरत है इस x and y1 और इस x2 y2 को यहां रख दो इस x and y1 और या फिर सही बात है किसी ने बोला भी y2-y1 upon x2-x1 is the slope of this line actually तो y2-y1 को लिखा जा सकते हैं m times x2-x1 रख दूंगे याँ पर चल देली बोलो यार तो x2-x1 common तो mod x1-x2 तो आगया बाहर अंदर कौन बचा इतना काम तो हो गया बाई शिर्फ क्या निकाल ले mod x1-x2 यानि किसकी क्याटिक बनाने की ज़रत है किसकी एक्स यह बन गई क्याटिक एक्सकी एम स्क्वाइर एक्स स्क्वाइर प्लस टू टाइमस mc-2a टाइमस एक्स प्लस मास्टर रखीए कि तुने नहीं रट बाट कुछ नहीं रखा भाई साब कॉंसेप्ट लिए रहे इसका स्क्वाइर किया न मन में और फोरे एक्स को इदर लिए पस और को काम थोड़ी कि हमने उमीद है सही लिखा है पस ठीक सही लिखाओ इसका डिफरेंस ऑफ दूरूट क्या हो गया भीया रूट डी रूट के अंदर डी डी मतलब जल्दी जल्दी यार फी स्क्वाइर माइनस फोरे शी तो पूला करो कम से कम वह भी नहीं बोला जाता तुम लोग से फूर टाइमस एमसी माइनस टूए का होल स्क्वाइर माइनस पाइम इसक्वाइड सीच्वाइड संफेड सही लिखायगा अपाउड है रूट डी बाई मौड ए ही उता है अमे इसक्वाइड मौड ने लगारहें मेरी इच्छा लाँ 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 आउं नहीं सी से नो नहीं लाइड एम मौड यार कुछ तो सरम करो यार अजीब दासता है ये कहां शरू कहां कतम अब फूर बार आएगा टू आए गुलाब चुन लेगा सांत गाता हरी सांत ये फूर कमल लिया मैं अभी तो और कुछ नहीं करा तू आएगा बार आप चुब वो स्क्वाइर कर रहा हूं बाद में सपर तो रख दो मिनट यार अब इसका स्क्वाइर कर दी है एम स्क्वाइर सी स्क्वाइर एम स्क्वाइर सी स्क्वाइर कैंसल 4A स्क्वाइर माइनस 4 ACM लिख रहा हूं ACM जिससे से माजाय इसलिए नहीं तो फिर रो हो गए, अरे सेम निया या, सी एम थाएं, सी आगे तुमरे, हम यहां से फूर और, फूर और कॉमल ले लो गे तो बाहर हो जाएगा, फूर अपान एम स्कार अंदर आगया, एंटू ए माइनस सी एम, इसको अंडूर बन प्लस एम स्कार और मल्टिप्लाइ क बोलो, अच्छा, ओलीचर, ओलीचर में क्या हो सकता है, 81 स्कार कॉमा 281, कुछ लोगों ने बोला, क्यार तुम पैरामेटर पैरामेटर चिलाते रहते हो, तो तुम इसे पैरामेटरिक से सॉल करके क्यों नहीं दिखा रहा है, मैंने बोलो, कर लो यार यार यह तो और भी आसान है, यह तो हमेशा आसान है, AT1 स्कार कॉमा 281 इसके कॉडिनेट अगर माल लिये जाएं, और AT2 स्कार कॉमा 2 AT2 अगर इसके कॉडिनेट माल लिये जाएं, कुछ अच्छा सोच रहा है, क्या पता है, जबदस्ति है, तेरो किस सievous पता है? यह पता है, बिकार में और से लिए हैं, तो कुछ पता हो जो आपता है, इस पता है? और सोच तरहा है, मौगेंब बहुत कॉस्च जोगी है, लों देखो दो, हाँ सुनो P T 1 Q T 2 माल लिया तो distance formula लगाऊंगा अगर P Q में P Q में अधि में distance formula लगाता हूँ root under तो X 1 minus X 2 का whole square और इसका भी whole square करना ही पड़ेगा मतलब ऐसा seriously A square T 1 square minus T 2 square का whole square plus 4A square T 1 minus T 2 का whole square कुछ गभड़ दो नहीं है बोल तो दो यार mod T 1 minus T 2 तो आगया बाहर और root under यह तो सही है तुम चिंता मत करो A नहीं निकाल रहा बाहर A square T 1 plus T 2 का whole square plus 4A square यह है बही है अब मेरे को एक तो T 1 plus T 2 चाहिए और एक T 1 minus T 2 को mod चाहिए नहीं सहुझा रहा एक तो यह मिल जाए और एक यह मिल जाए और एक यह मिल जाए तो मेरा काम हो जाएगा A square common नहीं ले रहा दूर दर्सी था क्योंकि यह a common था ही नहीं और जबड़ दस्ती क्यों common ले लो भी नहीं इसलिए नहीं लिया पता तो ही नहीं रिजल्ट क्या लाना है मस्ती दोड़ी चल रही है कोई अब सुनो यह वाला method में क्यों बताया मुझे T 1 plus T 2 चाहिए और T 1 minus T 2 चाहिए difference of the roots तब मिलता है जब आपको समधर रूट और product of the root पता हो तो difference of the root आप निकाल सकते हो समधर रूट की जड़त तो ही product of the root और चाहिए T 1 T 2 अगर दो चीजे मिल गई तो मैं फिर कुछ भी कर सकता हूँ T 1 T 2 के साथ रे कौडरेटिक मेरे को ही सिखाती है कि अगर आपको समधर रूट और रूट रूट पता हो तो roots के साथ अब कुछ भी कर सकते हो ठीक है तो आपको T 1 plus T 2 और T 1 T 2 चाहिए थे P T 1 Q T 2 को जोडने वाली कौड की equation क्या मुझे अपने हिसाफ से पता है बोली फटा फट अब यह तो लिखी भी आपके पास देख के बोल सकते हो 2 X minus T 1 plus T 2 times Y plus 2 A T 1 T 2 is equals to 0 एक दिन यह equation लिखी पड़ी थी कहीं पर ठीक हम उठाला है हमने बोला है कि यार यह लोगों ने बोला कि यह P Q line की equation है हमने बोला यार तुम मजाक करते हो यार question में तो MX minus Y plus C is equals to 0 DV है है फिर हमें याद आया कि एक line की equation अगर दो तरीके से लिखी ज़े लाइन की equation लाइन की equation नहीं होती भाई साब एक आएगी तो दो तरीके से लिखने पर भी आप उसे compare कर सकते हो compare कर दिया 2 upon जल्यल दी M is equals to T1 plus T2 upon पाउन बन माल ले दें चलो तू कहां से आगया इस इक उस्टू तो टी एटी वन टी टी टू अपाउन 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 सी तो यहां से आपको T1 plus T2 की वाल्य मिल जाए कितनी मिली तू बाई एम और टी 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 टू की वाल्य मिल जाएगी C by A M 2 to cancel C by A M कुछ समझ मा रहे है some of the root you have, product of the root you have, difference you can find और इसको यहां रग दो directly कि उप्राइटली फिनिस अपाउन निकाल लेना चीए था ऐसे ऐसा मुझा आप लग रहे है ऐहर, आझा इंद बाहर, अश्छिन से तंक सब्सक्राइब, अब नोच सब्सक्राइब, आझाओ अब देना माझना फंटम लिये, यु सुट टेक आउट अख्ट अलाइब, अच्छित अँ शुट आख्टर, आख्टर फंटम लिये, अगध में वैसे एरो ऊप्लिये, सम आगया प्रोडेक्ट आगया तो डिफरेंस कैसे आता है मुझे पता नहीं इसलिए मैं आगे कर नहीं रहा हूं मेरी सकल गूर्णिया को फैयदा नहीं है रेफर कॉड़रेटिक सौल कराने का परपस अगर आपको की सी लाइन की क्विशन दी गई हूं और फ्युर भी आपको क्सें पेरामेट्रिक से करना हो तो आपको टीवन प्लस टीटो और टीवन टीटो की जरौत पड़ति उप इस तरीके से निकाले जाते हैं किसी भी और क्योंकिन बेट परोट सिं आप इस तरीक से निकाल सकते हैं, हाला कि T1 प्लस T2 तो में वैसे भी बहुत आराम से निकाल सकता था, क्योंकि इस कॉड का स्लोप 2 अपन T1 प्लस T2 होता है, अभी तो आपको एस्टीडियम बंद करवाया भाई, इस कॉड का स्लोप 2 अपन T1 प्लस T2 होता है, जब कि यह क्यारा M है, तो T1 प्लस T2 गया लिए तो 2 बंद वहास ही बाजाती, लेगिन T1 T2 के लिए चुंकि महनत करनी पड़ती, इसलिए मैंने पूरी महनत एक तरीक से करवा दी, तो T1 T2 तो आपको गही ना कहीं से लाना ही पड़ेगा ना भाई, T1 प्लस T2 से काम थोड़ी चला लोगे, इसलिए मैंने इसलिए मैंने इसलिए मैंने कंपेर करके दोनों चीज़ें एक साथ निकलवाई यह, इसलिए ठीक है, जब यह ऐसे रेंडम कॉर्ड की एक्विशन आगई मेरे पास, रेंडम, यह रेंडम कॉर्ड ही तो थी, कोई भी य जी को स्ट्री में एक स्प्लस थी, तो फिर तो मल लल चाया, अब तो फोगल कॉर्ड के लिए भी कर सकते हैं, यह, यह रेंडम का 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 रेंडम दोनों को अलग-लग रखने की जरूत नहीं, उसे आप रिड्यूस कर सकते हो, एक में, यह manipulation important है, और दूसरा यह T1 प्लस T2, और T1 T2 की value जैसे हम लेके आये न, यह manipulation important है, और सिर्फ इसी की वज़े से question कराया गया है, इस result result में मेरा को interest नहीं है, न रटना है, ऐसे तो मर इस तो constant, which is equals to minus C by A, और एक focal chord के extremities के coordinate, A T इसको मतलब, एक का parameter T, तो दूसरे का parameter उनका negative reciprocal, यानि की minus 1 by T हो, अब तक बताई गई चीजों में, से शिर्फ इन ही चीजों को रटने के आवे सकता है, यानि की 3, ठीक है, हाँ, directrix, director circle होता है, अच्छा, वो line and parabola भी हो गया, अ Hashtag, पापस बोल, 80 square और 284, 5 plus 7 plus 11, T1, T2 का है, हाँ, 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 सबासी दो, हमारे प्यारे driving license ने एक बात बोली, कि ये master, इस तो T1 plus T2 और T1 T2 निकाल रहा है, ये तो quadratic बना के भी निकाल सकता था, बात तो सही है, Y is equals to, ये मैं थोड़ी दिर बाद में बताता वैसे, बढ़ ठीक है, यहीं पर कर लेते हैं, अगर कोई line किसी parabola को cut कर रही है, यदि कोई line किसी parabola को cut कर रही है, तो आप उस line और parabola को solve कर सकते हैं, तभी तो इसके parametric आएंगे, इसे कहते हैं, parametrically solve करना, तो क्या, दो तरीकों से param parametric solve होते हैं, एक, तो line की parametric equation के साथ parabola solve करा जाएं, जो अभी हम next question में करने वाले हैं, दूसरा, एक parabola के parametric coordinate को line के साथ solve कर, basically आपको दोनों को parametric के लिए लिखना आता है, line का parametric, अपन लाइन में सीख चुके हैं, पराबोला का parametric 80 square, 280 होता है, तो इस parabola के साथ solve करने के दो तरीके, एक तो algebraic way जो यह आला solve किया हमने, यह koatic बनी, एक होता है parametric way, क्या मुझे parabola के parametric coordinate पता हैं, क्या है, 80 square, 280, इसमें ठोक दो, अगर मैं इसमें ठोक दूँगा, तो मुझे एक koatic मिलनी चाहिए, मुझे koatic क्यों मिल रही है, क्योंकि maximum intersection दो होते हैं, एक line और पैराबोला है, maximum intersection दो हो सकते हैं, तो मैंने 80 square, 280 में ठोक दिया, तो यह मिल गया मेरे को, amt square minus 2 at plus c बराबर 0, सही है, इस quadratic ने मेरे को बात बोली, जाहिर सी बात है, क्या बोली, is quadratic ने, कि इसके parametric जो है ना, इसकी जो roots है वो T1 और T2, कौन है यह T1, T2, जिस जगे पे भी यह line इसको काटेगी, उसके parametric coordinate होंगे, ठीक है, तो sum of the root और product of the root तो मैं यहां से भी ला सकता हूं, बिलकुल ला सकता हूं, 2 by M और T1, T2 वराबर C by A, यह थोड़ा दा fast हो जाएगा, लिख के compare करने के बजाए, हम यह अल यह वैसे मैं card of contact वाले time पर बताता है, लिए ठीक है, अब मैं यहां क्या करा रहा था, हैस्टेग length of the focal cord length of the focal cord making theta angle length of the focal cord making theta angle with the axis of y square is equal to 4ax is 4a cosac square theta एक ऐसी focal cord जो की axis से theta angle बना रही है की जो length है मेरे पर तो privilege है ना भाई, मैं तो use करूँ कम से कम इसको focal cord तो मैं किसी भी दिन बना सकता हूँ, यह देखो यह बन गई, कि जाक्स यह focal cord बन गई यार अच्छा दिया यह गया है कि अगर यह theta angle बनाती है, तो इसकी length 4a cosac square theta होती है, अभी थोटे दिर पहले हमने प्रूव किया था कि greater than request to 4a होती है, तो यहां से भी आ रहा है, को सेक theta भी तो मैंशा वन्यवन से square जो होगा उसका वन्यवन से बढ़ा होगा, नहीं और theta जिस दिन 90 होगा, उस दिन इसकी length list होगी, which is 4a, बोलो यार, तो वो 4a वाला जो result था, वो आ तो यहां से भी रहा है, लेकिन इसने तो इंतहां कर दी भाई, इसने तो length ही पूछ ले इसकी, कि 4a cosac square theta होगी, तो हमने बोला, अभी अभी हमने एक चीज सीखी है, अभी अभी हमने एक चीज सीखी है, कि, कि मैं किसी भी chord की length निकाल सकता हूँ, अभी तो हमने सीखा कि मैं किसी भी chord की length निकाल सकता हूँ, PQ chord की length मैं लिख सकता था, 4 by m square, a into 1 plus m square, into a minus cm, बसरते उस line की equation y is equals to mx plus c हो, नहीं समझ आ रहा है, अच्छा ही जो random chord है न, y is equals to mx plus c, उसके बारे में अभी मेरे पास दो information है, जल्दी बोलो कौन सी दो information, एक तो वो 1,0 से पास होती है, बहुत बढ़िया, ये 1,0 उठा के इसमें ठोक दिया, तो c की value आ गई, minus a है, मांड़ो नहीं मांड़ो यार, 1,0 से पास करा है, दूसरी information बोलो जल्दी, slope किता है, slope, tan theta, perfect, इस दो information है मेरे पास भाई, I have two information for this line, y equals to mx plus c, अगर ये line y equals to mx plus c होती तो chord की length ही होती, मेरे पास दो information है, एक तो c की जगे, minus e हम रख सकता हूँ, और एक m की जगे, tan theta, रख देते हैं, रख देते हैं, 4 by m square, root under a times 1 plus m square, c की जगे, minus a m, तो a और आगया, फिर से common, 1 plus m square, तो ये आगया, 4 a upon m square into 1 plus m square, m की जगे, tan theta तो ये बन जाएगा, sec square upon 10 square, तो मानिलो, 4 a upon square square आएगा, प्रूव करना मजाग सुड़ी चल रहा है गई, 4 a upon square square theta, that is what we call hopo, hence truth, लोग नाराज हो गए, लोग अभी भी नाराज जाते हैं, मारश्वत तू ने तो बोला तो formula रटने की जड़त ने, तुने खुद ने भी उस कर लिया, सान्थ गायधरी सान्थ, कोई जवड़स्ती थोड़ी कह रहा है कि आपको इसी तरीके से करना है, आप पूरी महनत भी कर सकते थे, अब अगर मैं पूरी महनत करने पर आजाओं, तो मैं कुछ-कुछ कर रहा हूं यहां पर, मैं समझाओंगा, एक परसेंट भी नहीं, ठीके, जिसे समझ में आजाए, वो वाद में बताजाए ना कि हाँ, कुछ-कुछ फील तो आईए, ठीके, ऑव लीचर, अजीव दासता है यह, कहा शुरू, कहा खतम, यह मंजिलें हैं कौन सी, कहा शात्यूम् नतुम्साम्स सकुना हम, लारारारारार forward little थैस ल्गज सकते हैं एओ वू। हुआ हम जिंदा है इतनी लुग जिंदा है तौमायदरनी पड़गी भावली अरत ये कह? किसका स्लोप, पी क्यू का कैसे, पी क्यू का स्लोप कैसे है यह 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 है तो क्यों का परामेटर है तो उस हिसाब से तो इसकी स्लोप लिख दिया और वो टैंट सीट है कि परावर होना चाहिए था तो टी माइनस नभाइटी के वल्यू आगे टू कॉर्ट यह मैनुपलेशन होते हैं इसी कि अब आपको विश्वास हो यह ना हो अभी थूट दिर पहले जब मैं फोकल कॉर्ड पीक्यू की मिनियूम लेंद बताई दी तम मैंने सुचा था कि इसको मैं इस में थर्ट से भी कर पाऊंगा यह फर्स्ट टाइम है लेटेस्ट देवलप्मेंट एक तम मैंने निकरा इससे पहले कभी क्योंकि जब मेरे को टी माइनस नभाइट पाइटी की वैल्यू मिल गई तब मेरे को एक बात क्लिक कर गई कि मैं इसकी वैली लिख सकता हूं अरे टी माइनस नभाइटी को होल स्का प्लस टू लिखना है को बड़ा काम थोड़ी किया है उसकी वैले में पास थी लिख दी दुम दीश दिश उसके बाद तु मैंने इ पढ़ गया हो तो क्या करे जा रहा है पता नहीं ठीक है अभी थोड़ी दिर पहले हमने एक काम किया था क्या काम किया था हमने जब मुझे यजी को स्टों मेक्स प्लस C की लाइन की इक्वेशन पता थी न तो इस पैराबोला के पैरामेट्रिक कोडिनेट के साथ इसे सॉल क किया 80 स्कार कॉमा 280 रखके उससे मेरे को टी की कोडिक मिली ठीक है उसे बोलते हैं पैराबोला को पैरामेट्रिक के लिए सॉल करना लाइन के साथ मैं लाइन को भी पैरामेट्रिक के लिए सॉल कर सकता हूं पैराबोला के साथ बसरते लाइन के पैरामेट्रिक एक्वेशन म में लिख सकता हूँ, हैं, A-K-T-K, this is actually very, very, very beautiful, very beautiful, मैंने थोड़ी देरी के लिए अपने से माल लिया, कि सत्यप्रकास जो है वो आरवन है, S-Q पता नहीं कौन है, यह आर्टू है, हैं, सुन रोगया, और P-Q की परामेटरी एक्वेशन लिखी, वो एक्वेशन होगी, X-A अपन, Cos-Theta is equals to Y minus 0 अपन, Sin-Theta is equals to R, इस पूरे ड्रामे में नोन कौन है, Theta तो नोन है, गुलाब चाहन, R, if I use R is equals to R1, I will get the coordinate of P, if I use R is equals to R2, I will get the coordinate of if I put R is equals to R, I will get any random point on this line, हैं, नहीं समझ मारा, यानि कि इस line पर लाइक करने वाले, किसी भी point के, parametric coordinate, R Cos-Theta plus A, R Sin-Theta रखे जा सकते हैं, and if I try to solve this, is Y square is equals to 4 AX, I should definitely get a quadratic in R, जिसके पास, जो roots हैं, वो R1 और R2 हैं, क्यों, क्योंकि P और Q intersection point है, यार, इसे उल्टा करना कहते हैं, this is what we call उल्टा करना, मुझे पहले से पता था, P और Q point of intersection, मैं उनकी distance R1 और R2 मान चुका था, अभी आएंगे कैसे, जब इस line को parametrically solve करूँगा, parabola के साथ, तो R की दो values आएंगी, एक value पंजाब की corresponding आएंगी, एक value, इन ही को intersection point कहते हैं, भाई, हमने थोड़ी दिर पहले, parabola को solve कहते हैं, parametrically line के साथ, तो उसमें 80 square, 280, फिर से quadratic बनी थी, तो T की दो values आएंगी, वो T की दो values किसके corresponding, intersection point की corresponding आएंगी, और किसके corresponding आएंगी, intersection point की corresponding ही तो आएंगी, नहीं समझ रहें, हैं, अब मेरी बात सुनिए, जब मैं इसे इसमें solve करूंगा, तो R की quadratic बनीगा, अब मैंने कहते हैं मानना पड़ेगा, R की quadratic बनीगा, उसके root R1 और R2, मेरा 1% interest नहीं है roots में, क्यों, क्योंकि मैं तो PQ length मतलब है, मैं मुझे root से कहले नहीं देना, मुझे किस में interest है, PQ length में, सही है, वो किस्च आजाएगा, वो किस्च आजाएगा, समावतो root से तो पूरी दुनिया लिखिया है, गेल से पहुं, R1 प्लस R2 तो आंदे को भी दुख जाता है, कि R1 प्लस R2 PQ है, लेकिन R1 प्लस R2 PQ थोड़ी है, PQ कौन है, mod R1 minus R2, PQ कौन है, mod R1 minus R2, क्यों, क्योंकि R1 और R2 में से कोई एक तो negative है, पक्का, क्यों, क्योंकि उस सूरत के opposite side है, सेम साइड तो काट ही नहीं सकते, औरे, सेम साइड थोड़ी काट दी, काट कभी, फोकल काट, फोकल काट तो हमेशे सूरत के opposite side काटेगी, तो इसमें आने वाले R में, अगर एक positive है, दूसरा, I don't care कौन सा positive, कौन सा negative, I don't know, मुझे मतलब भी नहीं और मुझे पता भी नहीं है, दोनों भी बात है, लेकि मुझे यह जरूर पता है कि अगर एक positive R1, तो R2 जो 100% negative, तो क्या R1 प्लस R2 मुझे कभी PQ दे पाएगा, वो तो छुटकी लेंद देगा बलकि और B, समझ रहे हैं, तो जो इसका स्टार मार्क स्टेप है, that is I am interested in mod R1 minus R, जो quadratic बनेगी वो कुछ ऐसी होगी दिखने में, R2 sin2 theta minus 4A cos theta R, minus 4A square माल लो, इसकी रूट्स कौन है, R1 और R2, घर पे तसल्ली से आप mod R1 minus R2 निकालोगे न, तो आपको PQ लेंद मिल जाएगी, which is again 4A cos square theta, मेरा विश्वास कहता है, लेकिन सम नहीं मिलेगा आपको 4A cos square theta, वो तो आप अभी भी करके देख सकते, सम अभी भी भी करके देख सकते, difference of the root निकालोगे, root D by mod E, you'll get the correct answer, दिख भी रहे हैं ऐसे, अगर आपके आँखे काम करती है, तो इसका जो B square minus 4A सी है न, वो बहुत interesting है, देखो B square मतलब 16A square cos square, फिर plus, प्लस इसलिए क्योंकि minus है, तो 4 times this, यानि कि 16A square sin square, तो 16A square cos square plus 16A square sin square, तो 16A square cos square plus sin square, तो बहुत रहे हैं न, यार, 16A square का अंडर root 4A, 4A तो आजाएगा उपर, अपन आएगा नीचे mod E, तो mod E में लिखोगे, आप sin square, तो mod तो बैसे बढ़ जाएगा बहुत जाएगा बहुत जाएगा, जोगरिव expressions देते हो, अभी मरे पड़ें कई लोग, जिन्दा है सब, घर पर जाएगे रटोगे बटोगे तो, बात सहट होगी तो मजा ने आएगा फिर, यह तो रटने का ने है खेर, यह तो समझने का है, mod R1 minus R2, कैड चलिए, जब फोकल कॉर्ड की लेंद आगई, तो फिर और लाला चाहिए, जादे लाला चाहिए लेकिन, जादे लाला तो जाएगा, सभी मैं बता दूँगा तो फिर तो गपरो जाएगा, ठीक, आगे बढ़ता है, जाएगा, टेंजेंट्स, और नॉर्मल्स, क्या आवाद है, राइटिंग अच्छे हो गया आपके, पहले ही अच्छी थी, अच्छी थी, अच्छी थी, अच्छी थी, बुर्मान गया तो, तुम पड़ोसन ऐसा क्या बोलती है, जो भी एक दिनी टिक पाती है, तो बताओ मेरेको, है, एक दिन जाद्वाद्स, किसी दिन गलती सायती है, पिसारी ड़ती रुटती, अच्छी थी, फिर यह कुछ बोलती थी, फिर गाया है, है, कुछ तो बोलती होगी तुम, तो कुछ नहीं बोलती थी, फिर इस लेन आती आता होगी, है, है, बोल लिया करो बिचारी को, कित्य मुश्किल से लाता होगी, समझा भूजा के, फिर तुम बेज देती होगी, टैंजेंट्स, एक्वेस्टन, ऑफ टैंजेंट, इन वरियस फर्म्स, फिर्स्ट, वो ही अपनी पसंदिदा है, वो ही मेरा प्यारा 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 भूला, वो ही मेरा प्यारा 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 भूला, y-square is equals to 4a x, जिसे हम लोग s नाम देने वाले हैं, वही हमारा पॉइंट px1, y1, इसके किसी पॉइंट px1, y1 पे, यदि मुझे टैंजेंट की equation निकालनी है, किसकी? टैंजेंट की. जगे रहना एक्दम बिलकुर अक्षे से, यदि इसके किसी पॉइंट px1, y1 पे, मुझे टैंजेंट की equation निकालनी है, तो भाई साब differentiation ही बोलती है, कि differentiate करके, इस point के coordinate रखने से, आपको इसके slope मिल जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है, इससे differentiate किया, 2y y dash is equal to 4a, तो y dash is equal to 2a by y, अगर इसमें p point के coordinate रख दी जाएगा, तो 2a by y1 which will be the slope of tangent. सहिए है, 2a by y1, जैसी equation आ गई, जैसी slope आ गया, equation of the tangent, जल्दी, y minus y1 is equal to, 2a by y1 into x minus x1, yy1, yy1 minus y1 square, y1 square is equal to, 4a x1 is equal to 2a, x minus x1, यह बन गया, yy1 is equal to 2a times, x plus x1, थोड़ी देर हमने तसल्ली से इसे देखा, तो हमें पता पड़ा, अरे यह तो t बरावर 0 है भाई, यह तो क्या है, t बरावर 0 जो किसी भी second degree equation, किसी भी second degree curve की equation पे, directly निकाला जा सकता है, y square को yy1, और 2x को, x plus x1, वह तो लिखाया है, तो मेर को यह सब, सड़ा पर याद रखने की जरवत नहीं है, t बरावर 0 will, be a working formula for me, equation and tangent में t बरावर 0 से निकाल लूँगा, ठीक है साब, यह तो हुआ Cartesian form, which we will definitely never use, definitely means definitely, करेंगे ही नहीं सवाल नहीं परता है, क्योंकि हम Cartesian में, तो काम ही नहीं करते बाई साब, हमें पसंद ही नहीं काम करना एक परसेंट भी, तो फिर हम किसमें काम करेंगे, हम या तो slow form में काम करेंगे, या फिर parametric form में काम करेंगे, या तो slow form या फिर parametric form, slow form में मेरे को tangent की equation directly पता थी, y is equals to mx plus a by m, हम में पहले कर चुका हूँ यह चीज, y is equals to mx plus a by m, मैं इस पर time waste नहीं करने हैं बलापिर से, लेकिन हा, कभी यदि कोई मेरे से, अच्छा यहां पर m कौन है, slope of tangent, यह important है, मेरे को याद आगा है इसलिए बता दिया मैं, जब मैं normal की slow form लिखूंगा तो m normal का slope होगा, obviously जिसकी slow form लिख रहे हैं वो उसी का slope है, यहां पर m जो है वो tangent का slope है, ठीक है, ध्यान दीजे थोड़ा सा, observation करोगे तो सारी चीज़े एकदम relate होके याद रहे ही, ध्यान से सुनना सारी चीज़े है, slope of tangent आगा m, किसी ने मेरे से point of contact पूछ लिया, चलो भाई साब, आप बोल रहे हो कि यह line हमेशे इसे touch करती है, ठीक हमने माल लिया, कि this line always touches this curve, आप तो यह बताओ कि इसकी point of contact क्या है, तो अगर किसी ने पूछ लिया तो बताना पड़ेंगे, ठीक है, सरकल में भी हम एक बात कर चुके तो या तो इसे solve कर लो y square is equals to 4a x के साथ, इसके coordinate आ जाएंगे, यह तो होता है महंगा तरीका, दूसरा तरीका होता है कि point of contact को अपने हिसाब से माल लो x1, y1 और अपने हिसाब से tangent की equation मेरे इसाब से tangent की equation yy1 is equals to 2a times x plus x1 होनी चाहिए थी, ठीक है, थोड़ा सा शराफत से लिखोगे, तो 2a x minus y1 y plus 2a x1 is equals to 0 दिखेगी, यह वाली जो equation है वो क्या दिखेगी, mx minus y plus a by m is equals to 0, tangent tangent होती है भाई, a की point पो दो tangent थोड़ी आएगी, अरे सही बात है, तो इन दोनों यह दोनों जो एक की line को represent कर रही है तो we can compare the coefficient, if we compare the coefficient, मैंने कुछ गड़बड करीए क्या, नहीं करीए, 2a by monkey is equals to y1 upon 1 is equals to 2a x1 upon a by m, इसको solve किया तो यहां से आ गया a cancel, 2 to cancel, x1 की value आ गई a by m square और y1 की value आ गई 2a by m, तो इसकी point of contact क्या आ गए, point of contact, a upon m square, 2a upon m, gtr, याद रहे जाए तो बहुत अच्छी बात है, इससे ज्यादा अच्छा पता है कि इसका corresponding parameter 1 by m है, इसके corresponding parameter 1 by m, a by m square, 2a by m को देखके अगर आपके अंदर से feel आ रही है न, कि 1 by m parameter वाला parameter coordinate होगा, तो अपन दुनिया से आ गए है, क्योंकि मुझे coordinate देखके feel आ जाने चाहिए कि parameter क्या था उसके corresponding, तब हम बहतर पढ़ रहे हैं दुनिया से, नहीं तो कोई मतलब नहीं है फिर तो, आम समात जैसे ही हम भी, लास्ट इस, पैरामेट्रिक फॉर्म, हाँ, ओवियसली, इसमें मेरे पास कुछ नया नहीं है सीखने के लिए, लेगन कुछ तो नया सीखेंगे ही, पी के कोडिनेट क्या होंगे पैरामेट्रिक फॉर्म में, 80 स्कायर कॉमा 280, slope of tangent देखको ध्यान से, slope of tangent is 2a by y1, 2a by y1, y1 की जए कौन है, 280, भीशन STD, यह तो सुभे, साम, रात, हड समय, जाब करते रहने, किसी पॉइंट, पी टी पे बनाई गई, किसी पॉइंट, पी टी बोले तो, टी इस पैरामेटर, किसी पॉइंट, पी टी पे बनाई गई, टैंजेंट, का slope, 1 by T होता है, किसी स्लोप, पी टी पे बनाई गई, टैंजेंट का slope, बन बाई, टी होता है, यह सांसमें बच जाएगा, तो हमारा आदिस ज्यादा काम वैसी हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, समझाता हूँ, देखो जहान से, इसे देखो, यह कह रहा है कि अगर parameter T है तो slope क्या है, 1 by, उल्टा सोचो, अगर slope M है तो parameter क्या होना चाहिए, 1 by M, बात कथम, इसको रटने की ज़रती नहीं पड़ी, इसे रटने की ज़रती नहीं पड़ी, इसे रटने की ज़र, इसलिए GTR लिखा था, इसे रटने की कुई आवे शकता नहीं, observation strong होना चाहिए, मैं कह रहा हूँ कि parameter T है तो slope 1 by T है, अरे तो slope अगर M है तो parameter 1 by M होना ची बात कहता हूँ, तो अगर parameter M है, तो point of contact दो direct आगे भाई, तुम मुझे slope दो मैं तुम point of coordinate दोंगा, सहीए, यह जो tangent की equation है, यह मुझे चीक-चीक के कह रही थी, कि मेरे parabola पे हर slope की एक unique tangent exist करती है, circle की case में slope from y is equals to mx plus minus a under one plus m square आई थी जो कहती थी, कि हर slope की दो tangent exist करती है, parabola है case में हर slope की सिर्फ एक पहली बात हर slope की tangent exist करेगी, 0 को छोड़के, क्योंकि 0 नहीं रख सकते हैं, ठीक है, और हर slope की जो भी possible tangent वो सिर्फ unique होगी, दो बात हैं, इस वाली equation को देख के मैं कह सकता हूं, सभी बात है, slope मिलते ही point of contact मिल जाएगा, क्यों, क्योंकि अगर slope m है तो point of contact का parameter जो 1 by m है, clear है, clear है, अगर इन दोनों चीजों को observe करोगे, तो आपको point of contact याद रखने की जरुद नहीं पड़ेगी, क्योंकि मुझे पता है, parameter और slope में कह रिष्टा है, इसकी equation लिखना चाहो तो इसकी equation भी लिखी सकते हैं, बाकि इसकी equation इतना बड़ा कारणा में इसलिए नहीं है, क्योंकि टी बरावर 0 मेरे पास है, टी बरावर 0 से लिखिए, अरे y2 की जगे yy1 और 2x की जगे x plus x1 रखना है बस और क्या करना है, तो याजाएगी t y is equal to x plus a t square, मैं तो जनरली इसे NNR ही बोलता हूं, नहीं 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 है, तो इसे याद रखके कौन से जंडे गाड़ लोगे भाई, यह याद हो नहीं है y is equal to m x plus a y m, यस, इसको point of contact याद रहने की जड़त नहीं है, क्यों क्योंकि slope और parameter में रिष्था पता है, अलग-अलग चीजे याद रहो न, उसका एक उसका एक इसका कुछ भी नहीं, इसका t बराबर 0, इसका तो कार्टीजन फाम को तो T बराबर 0 पता हो न चीजे बस, और अ। औरा दो है चलो एक क्रिश्चन करते हैं Find C In terms of M Shaguni question Shaguni question 11th way Find C In terms of M Such that Y is equals to Mx plus C Touches Y is equals to X square plus 1 Simple kuchh no Dishya halwa kuchh nai osakta Tariqe बताओ जल्दी से फटा फट Tariqe, Tariqe, Tariqe हाथ उपर हो जाने चाहिए भाई अब तक तो इतना सोचना क्यों पड़ रहा है भाई टैंजन्ट बनाने के लिए तो सोचना ही नहीं है इन दोनों को सॉल करो ये क्वाइटिक तो बनी पड़ी है दिखे रही है मेरे को तो X कर माइनस MX MX प्लस वन माइनस C इसको स्टो जीरो उसका दी जीरो कर तो C के लिए आई जाएगी मतलब तो किस्चन बनाया है तो किसी ने तो मैंने तो अपने आप से बनाया अभी पता नहीं हाएगी भी नहीं लेकिन मैं वैसे नहीं कर रहा मैं वैसे नहीं कर रहा लेकिन हम कैसे करेंगे हम पॉइंट मानेंगे यह पेरा बुला है तो मैंने इस पेड पॉइंट माना एकड यह बनी अरे इस पॉइंट मानी तो से इस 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 इस-पॉइंट बना यहाई थी यह बेसिक तरीक है मतलब एक दम जब हमें कुछ नहीं पता था हम अज्ञान थे एक तम बिलकुल इस दुनिया से किस दुनिया में क्या चलता है इसे बोलते हैं टेंजन नॉर्मल में जो हमने सीखा लोग कह रहे हैं कि भाई साब यह इसे टच करती है यहानी कि M अपने इसाब से एंप स्लोप की टेंजन बना लेता हूं और बोल दूँआ यहिए तो मैं अपने इसाब से M स्लोप की टेंजन कैसे बनाऊंगा मैं बोलू भू किसी पॉइंट एक्शन आयान पे खिचिती हो टे तू इस X1 को इस पर ठोक दूँगा कौन मिलेगा जल्दी जल्दी बोलो यार वाई वन किता M स्कॉर बाइब फोर प्लस बन कुछ सब्सक्रा रहे हैं पॉइंट मिल गया इस लोप एम है तो मैं अपने हिसाब से क्या टेंजेंट की क्विशन लिख सकता हूं बोलिये Y- माइनस होता है यार Y- M स्कॉर बाइब फोर माइनस वन इस इक टू एम टाइम एक्स माइनस एम बाइब टू तो यह हो गया भाई देखलो यार Y इस इक टू एम एक्स minus m square by 4 पक्का plus 1 minus 1 plus 1 वे यह C है C is equals to 1 minus m square by 4 बात कतम this is it जो method आपको आपने पहले बुला आप उससे try करीए मेरी कुछ तो मजबूरियां रही होगी इसलिए मैंने इसको ऐसे करा है मेरी कोई इंट्रेस्ट नहीं था इस ऐसे कराने का मेरी कुछ मजबूरियां रही होगी इसलिए मैंने इस ऐसे कराया है मजबूरियां आप समझने पाऊगे इसलिए को फैदा नहीं बताने का आप दोनों को solve करिए discriminant zero करिए you'll get the answer हाँ हाँ बिल्कुल कर सकते हैं इस पी action 9 मान के इसकी t is equal to zero से equation लिखे उससे compare करिए आपको action y1 की value मिलेगी उस action 9 की value को फिर से इसके में ठोक देजे तो आपको c और m में condition मिल जाएगी और थोड़ा सा बहतर तरीका है इसको इसमें डाल देते हैं ऐसे बोल मैं फिर गबरा गया तो इसको इसमें डल वारा है मारने वाला था मैं सही में कंट्रोल कर रहा था अपने उपर यह action y1 इससे निकाल के लाएं पर इसमें ठोक दो उसमें डाल दो हाँ ठीक हाँ हाँ भाई बिल्कुल डाल देते अरे यह action y1 जो निकाले हैं इसको इसमें डालने से भी c मिल जाएगा हैं बिल्कुल मिलेगा बढ़े आगे next next अब रहा है यह उड़ना ही बढ़ेगा नॉर्मल सी है इस अब जी न मुस्करान लग जाते हैं एक दम जैसी डेड़ बजे के बाद मास्टर नेक्स नेक्स भोलता है समभजी की जहरी ली मुस्करान छूटन लग जाती पता नि क्या हो आजाता है इन्या क्या करोगे समभजी कर जागे नॉर्मल्स इक्वेशन अफ नॉर्मल इन वेरियस फर्म्स फर्स्ट इस अगेन कार्टीजिन फर्म यानि किसी पी एक्सन वाइवन पे आज मुझे जब नॉर्मल बनाने की जुरत महसूस हुई सर्कल में मैंने नहीं पढ़ा था नॉर्मल क्यों नहीं पढ़ा था क्योंकि सर्कल में जोमेट्री लगने की वज़े से नॉर्मल हमेशे सेंटर से पास हो जाया करता था तो अगर किसी भी पॉइंट में नॉर्मल बनाना है तो सेंटर से मिला के लाइन बना तो अला कतम कर नॉर्मल तो आई गे लेकिन इसमें ऐसा कोई कॉंसेट नहीं है तो इसलिए आप से इसकी एक्वेशन बनेगी y-y1 is equals to minus y1 upon 2a into x minus x1 this part of the movie is महा महा भीशन NNR मतलब गल्ती से भी अगर याद होने लगे तो भी बिल्कुल दिमाग से निकाल दे लॉजिक ही ना तो यह सड़ा पह याद रहना क्या सेंस है भाई इसे याद रखनेगा ठीक है इसके बाद आती है slow form this is life of the parabola actually life of the parabola ठीक है हम लेकिन इसे बहुत आराम से लापएंगे बहुत आराम अभी जो चीज सीखी हमने वो इसी वज़े से सीखी थी अभी जो चीज हमने सीखी let slope of the normal is m माल लीजे मुझे m slope का normal लिखना है इस normal का slope m है हम कह रहे हैं यह minus i1 by 2a है तुम कह रहे हो m है यानि कि minus i1 by 2a की value 2a की value m के बराबर तो by1 की value कितनी आ गई माइनस 2a by m मेरे पास y1 आ गया तो मेरे पास x1 नहीं आ जाएगा गया मुझे पता है y1 square is equals to 4a x1 है क्या यहां से x1 क्या लिख आ जाएगी am square समझ में आई बात नहीं है इस point के coordinate आ गए इसका slope आ गया बोलो क्या लिखना है y minus y1 यानि की plus 2am is equals to m times x minus x1 यानि की am square y is equals to mx minus 2am minus am cube very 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 important this is life खेलना बंद करो नो उसके साथ खेलते हो तभी तो ऐसा होता है तुम लोगों के साथ खेलते रहते हो धान बोर्ड पर रहता ही नहीं है parametric form parametric form मेरे पास कुछ नहीं नहीं है oh oh okay foot of normal foot is singular heat of the normal foot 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 of the normal क्या है am square comma minus 2am same चीज़े बिल्कुल एक दो आप correlate करोगे ना आपको मजा आएगा देखो parametric form pk coordinate के हमाल ले जाएंगे 80 square comma 280 slope of the normal minus y1 upon 2a minus y1 upon 2a y1 की जगे 80 minus t slope आ गया point पहले से पता था अर्यार आपके पास point एक बाद बता हो और आपके पास slope आ गया तो equation आपके लिए बहुत मुश्किल थोड़ी है यह बन गई y plus tx is equals to 280 plus 80 q इसमें और इसमें रिष्टे m is equals to minus t या t is equals to minus m m की जगे minus t रख दो यह बन जाएगा t की जगे minus m रख दो यह बन जाएगा यह t is equals to minus m की रिष्टे कहां से आये tangent में हमने देखा था सुनो parameter t है तो slope tangent का 1 by t है अगर किसी point पे खीची गई tangent का slope 1 by t है तो normal का minus t होगा आया है अरे आयेगा भी हट चीज आएगी अगर आप correlate करोगे तो जब tangent का slope m था तो उस point का parameter 1 by m है क्या है 1 by m यह minus m होगा अगर slope of normal यह normal का slope m है तो उसका parameter that is minus m इसको रिष्टा कैसे set करें हाँ ऐसे set करो सही है कुस तो बोला है इसने क्या वाबस बोल अच्छा यह कह रहे हैं कि अगर normal का slope m है तो इस पॉइंट पे tangent का slope minus 1 by m होगा और अगर tangent का slope minus 1 by m है तो उसके corresponding parameter minus m उसका reciprocal सीधा-सीधा put off the normal इन चार-पांच चीज़ों अगर आपने correlate कर लिया तो आपको इक चीज याद रिखने के जरूरत है pt पे खीची के tangent का slope 1 by t होता है बागी सब interrelated है और यह नॉर्मल फॉर्म जो है यह तो सांसमें बसी होनी चीज इसका कभी मैं यूज नी करता क्योंकि यह same है यह same है t की जगे minus m या m की जगे minus t रखो interchangeable मेरा काम इससे हो जाता है यह जो cubic बनी है na m की यह भी एक बात कहती है पेराबुला में किसी एक unique point से लब किसी एक point से maximum 3 normal खीच सकते हो लेकिन एक तो खीच होगे इस खीच होगे क्यों क्योंकि cubic का एक root तो real हमेशा आएगा यानि कि दुनिया में किसी भी point से इस पेराबुला के लिए एक normal तो खीचा ही जा सकता है maximum 3 खीच सकते हो max 3 normals can be drawn क्यों क्यों cubic आई ना तेंजन के केस में quadratic आई थी y-z-to-mx plus a-by-m तेंजन के केस में quadratic मिली थी जो बोलती है किसी point से max 2 tangent कहीच सकते हैं वो हमें समझ में भी आता है geometrically ठीक है बट इसमें mathematically निकल के आया cubic आने का मतलब यह है कि किसी भी point से max 3 normal और minimum 1 normal तो खिचेगा ही खिचेगा क्यों cubic का एक root real होना कंपल सरी है point अंदर लाए करेगा नहीं ऐसा कोई जरूरी नहीं point भार भी हो सकता 3 normal बनने के लिए ठीक है अभी समय उसने शांत बागो मत